बच्चों को पी, पीटा, मारा, घसीटा, मेरी कॉलर पकड़ी, बाल खींचे, ये कौन सा तरीका? एक तरफ एक, एक तरफ तो आप बोलते हो सैनिकों का हम सम्मान कर रहे हैं, ये कौन सा सम्मान है?
भी बेरोजगार युवाओं के लिए, आने वाली पीढ़ी के लिए और सर्विसेज के लिए बे और भ्रष्टाचार के लिए जो भी कदम उठाता that is acceptable and सराहनीय।
नमस्कार, मैं हूं विक्रम, आप देख रहे हैं Rangilo Jhunjhunu. अभी मैं मौजूद हूं झुंझुनू के जाखड़ों के पास में और एक नाम vikas jakhar जो शायद आप किसी से छुपा हुआ नहीं है। ये vikas jakhar जिन्होंने देश की रक्षा के लिए दुश्मनों के पहले दांत खट्टे किए, फिर जब अपने प्रदेश में, अपने गृह जिले में अपने उन युवा साथियों को देखा जो बेरोजगारी और राजस्थान सरकार द्वारा इन्हें प्रताड़ित किया जा रहा था, धांधली हो रही थी, उन चीज़ों से आहत होकर अपने crpf के असिस्टेंट कमांडेंट के पद से इस्तीफा दे दिया और फिर कूद पड़े अपने युवाओं की आवाज़ को बुलंद करने के लिए। जब यहाँ vikas jakhar आते हैं, ज़िले के द्वारा भरपूर उनका स्वागत किया जाता है, क्योंकि नौजवानों की वो आवाज़ बुलंद करने के लिए अपने महत्वपूर्ण पद से इस्तीफा देकर यहाँ लौटे थे। उसके बाद जब जयपुर शहीद स्मारक में विभिन्न जो बेरोजगार संगठन हैं वो लोग जहाँ धरना दे रहे थे, वो उस धरने के बीच पहुँचते हैं, लेकिन सरकार को एक डर सताने लगता है कि कहीं ये आवाज़ उनकी कुर्सी तक ना पहुँचे, उनकी कुर्सी ना हिले, तो उस आंदोलन को दबाने के लिए पुलिस का सहारा लिया जाता है और पुलिस बर्बर तरीके से उस आंदोलन को दबाने का प्रयास करती है। अब जाखड़ों के पास में vikas jakhar पिछले चार दिन से आमरण अनशन पे बैठे हैं उन युवाओं की आवाज़ के लिए जो सरकार द्वारा सताए गए हैं। यहाँ पे आप देखोगे काफ़ी संख्या में लोग मौजूद हैं, महिलाएं हैं, पूर्व सैनिक संघ के पदाधिकारी और कुछ लोग हैं। लेकिन सबसे पहले मैं आपको रूबरू करवाता हूँ विकास जी जाखड़ से, उनकी मांगों को समझे, फिर यहाँ जो लोग मौजूद हैं उनसे भी बात करेंगे। तो नमस्कार विकास जी, एक बात करेंगे, आपने एक महत्वपूर्ण पद, और ये बात भी मैं आपको बता दूं कि विकास जी जाखड़ शौर्य चक्र से सम्मानित है, जिन्हें राष्ट्रपति ने खुद सम्मानित किया था।
जी नमस्कार।
तो इतने अहम पद पर होने के बाद में कैसे आपको ये महसूस हुआ कि मुझे यहाँ से ये पद छोड़ के मेरे जो युवा साथी हैं उनके लिए आवाज़ बुलंद करनी चाहिए?
देखिए सर, जिस चीज़ ने सबसे ज़्यादा आहत किया वो मैं क्लियर करता हूँ कि अभी जो जैसे रिट में धांधलियाँ हुई है ना, राजस्थान का बच्चा बच्चा जानता है कि बड़े लेवल पर धांधली हुई, सरकार ने ही करवाई है। ये नहीं कह सकते कि नकल माफियाओं ने करवाई है, सरकार के शह के बिना हो ही नहीं सकता। उसमें बच्चों को तो नुकसान हुआ है, जो डिज़र्व करते थे, ईमानदार बच्चे थे, मेहनती थे, उनको नुकसान हुआ, उनके जगह कोई दूसरा बेईमान आदमी नौकरी लग जाएगा। उसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट क्या रहेगा? वो जो 25 साल का या 30 साल का जो आदमी शिक्षक बनेगा, वो अपनी तीस साल की पैंतीस साल की सर्विस में कितने बच्चों का भविष्य बर्बाद करेगा, आप ये बताओ। ग्रामीण इलाकों में पढ़ाएगा, गरीब बच्चों को पढ़ाएगा, उनके माँ बाप सपना देखते हैं कि उसका बच्चा है पढ़ लिख के कहीं बड़ा आदमी बनेगा तो हमारा भी जीवन सुधारेगा।
दूँ कि जिस तरीके से राजस्थान सरकार ने चाहे कोई सी भी भर्ती निकाली हो उसके पेपर लीक हो जाते हैं, भ्रष्टाचार अपनी पराकाष्ठा पे है, नकल गिरोह सक्रिय हैं और लास्ट में कार्रवाई जो होती है वो आप सब लोगों के सामने है, कुछ भी नहीं होता, चुनिंदा लोगों को गिरफ्तार कर लिया जाता है और इतनी सीरी कर ली जाती है, फाइल बंद हो जाती है। क्यों?
जी, तो ये पर्टिकुलर किसी एक भर्ती की बात नहीं कर रहे हम, जैसे रीट एसआई ये तो अभी पिछले साल हुई हैं, तो इसके तो हम सीबीआई इंक्वायरी की डिमांड कर रहे हैं। आरएस से लेकर कांस्टेबल तक की या आप पियोन तक की ले लो, है ना, कहीं भी कोई भर्ती होती है, इंडक्शन प्रोसेस इनकी सही नहीं है। हर प्रोसेस, हर भर्ती में इनके ख़ास लोग जो हैं, या तो इनके ख़ास लोग उनको ये पेपर आउट करवा के ओएमआर शीट भरवा के जैसे तैसे ये नौकरी दिलवाते हैं, और या फिर पेपर बेच के। तो ये मतलब गरीब बच्चा है वो जाए तो कहाँ जाए, अपनी जो है उसके मन में जो एक पीड़ा है वो किसको बताए। कभी तो मतलब सरकार इस चीज़ को है ना संज्ञान में लाए।
एक बात करें, झुन्झुनू जिला वीरों की, सैनिकों की और शहीदों की धरती कहा जाता है, उससे आप देश रक्षा के लिए और आपका जो शौर्य था उसकी वजह से आपको राष्ट्रपति ने शौर्य चक्र से सम्मानित किया था। और वही युवा जब युवाओं की आवाज़ उठाने के लिए जयपुर शहीद स्मारक चल रहे धरने पर पहुंचता है तो सरकार की पुलिस द्वारा वहां उसे अपमानित करने का काम किया जाता है। वजह क्या रही होगी कि आपके जाने के बाद सरकार ने आंदोलन को दबाने का प्रयास किया?
झुन्झुनू वीरों की भूमि है, ये तो पूरा देश जानता है। ये सारे जो हमारे हैं सीनियर हैं, फौजी भाई हैं, तो इनसे ही प्रेरित होकर हम भी आगे बढ़े। अब शहीद स्मारक पर हमने धरना देना निश्चित किया। अब उसमें आप अलोकतांत्रिक हमने क्या किया, मतलब हम आप कोई भी वहाँ पे फुटेज देखिए, उसमें हम शांति से खड़े हैं। उन्होंने धारा एक सौ चौवालीस लगा के और बड़े ही क्रूर तरीके से बच्चों को पी, पीटा, मारा, घसीटा, मेरी कॉलर पकड़ी, बाल खींचे। ये कौन सा तरीका? एक तरफ एक, एक तरफ तो आप बोलते हो सैनिकों का हम सम्मान कर रहे हैं, ये कौन सा सम्मान है? हमने क्या क्या कहा ऐसा? लोकतांत्रिक तरीके से जो आप गलत कर रहे थे, जो आप घोटाले कर रहे हो, लगातार आप धोखा दे रहे हो बच्चों को, उसके खिलाफ आवाज़ उठाना क्या गलत है?
तो ये एक तरीके से देखा जाए सरकार की वादा खिलाफी है। अपनी घोषणाएं, घोषणा पत्र में जो चीज़ों का वादा किया था उनमें से कोई भी चीज़ पूरी होती नहीं दिख रही। वहीं विकास की बात करें तो आप जहाँ भी गांव ढाणी में जाओगे आपको वैसे ही हालात मिलेंगे। हमारे साथ पूर्व सैनिक संघ के जो पदाधिकारी हैं वो भी मौजूद हैं, उनसे भी जानते हैं। नमस्कार जी, सबसे पहले तो आपका परिचय।
नमस्कार। मेरा नाम कैलाश सूरा है, मैं पूर्व सैनिक संघ झुन्झुनू लीग उपाध्यक्ष हूँ।
राज, राजपाल फोगाट, प्रांतीय अध्यक्ष, गौरव सेनानी शिक्षक संघ।
जब आप
इन्होंने इतना बड़ा ये कोई त्याग किया है, मैं तो इसको एक बहुत बड़ा त्याग मानूंगा। जो त्याग किया है वो किसी के भले के लिए किया है, ना कि खुद के पर्सनल बेनिफिट के लिए, और वो भी एक समाज में फैली हुई बीमारी को मिटाने के लिए। तो इसमें आ, सोचने का तो कोई विषय ही नहीं है।
जैसे और भी हमारे साथ लोग हैं और यहाँ पे जब से आमरण अनशन शुरू हुआ तब से यहीं बैठे हैं। बात करें कि ये लड़ाई सीधी सरकार से है और सरकार कन्फर्म जिस तरीके से जयपुर में आंदोलन को दबाने का प्रयास कर रही थी, उसी तरीके से यहाँ भी दमन की नीति ज़रूर अपनाएगी। तो अगर ऐसा होता है तो क्या आप साथ निभा पाओगे विकास जी का?
यस, क्यों नहीं निभा पाएंगे, हम तो एंड टाइम तक साथ हैं।
क्यों, आपका क्या मानना है?
बिल्कुल साथ में है।
अगर सरकार कोई ऐसा कदम अपनी तानाशाह है पुलिस के द्वारा ऐसा कोई कदम उठाती है कि इस अनशन को ख़त्म करवाने का प्रयास करती है, तो आपका क्या अगला कदम होगा?
सर लाठी खा सकते हैं सरकार के, लेकिन भाई साहब के साथ खड़े रहेंगे, कंधे से कंधा मिलाकर इनके साथ चलेंगे और अनशन तो सर जब तक मांगे पूरी नहीं होंगी तब तक जारी रहेगा।
एक बात मैं करूं कि आज जिस युवाओं की जिन पीड़ा को लेके vikas jakhar जी ने ये आवाज़ बुलंद करने का प्रयास किया है, मैं मेरे jhunjhunu ज़िले के नौजवानों से एक अपील करना चाहूँगा, अगुवाई करने के लिए विकास जी आपके बीच अपने पद को छोड़कर आए हैं। उम्मीद रहेगी कि ज़िले का युवा अब सड़कों पर आएगा, उतरेगा और इस तानाशाह तानाशाह सरकार से लड़ने का काम करेगा। आपसे पुनः निवेदन है कि आप जाखड़ों का बास में यहाँ पहुँचिए और आपके हकों की आवाज़ को जिस आदमी ने बुलंद करने का काम किया है उसका साथ निभाइए, क्योंकि ये मौका बार-बार नहीं आता। आवाज़ जब उठती है तो वो दूर तक जाती है, लेकिन जब युवाओं की आवाज़ इस मुद्दे पर उठना चालू होगी तो कन्फर्म ये होगा कि सरकार की कुर्सी की चूलें ज़रूर हिलेंगी। धन्यवाद।